मिलाकर हम उस सेंस को जानने की कोशिश करेंगे जो आज निकल कर आ रहा है इस all party meeting से, एक सर्वदलीय बैठक से। अलग अलग मुद्दों पर अभी भी कितने मतभेद हैं, उनकी इंटेंसिटी क्या है, क्या वो कम हुई है, उससे हम समझने की कोशिश करेंगे इस प्रोग्राम में। सबसे पहले मयंक, मैं आपसे एक ओपनिंग कमेंट लेना चाहूँगा। मैंने पहले भी एक प्रोग्राम में आपसे बात पूछी थी, अब आप लोगों को सेंस क्या मिल रहा है? अब आप लोगों को लगता है कि पॉलिटिकल पार्टीज में जितनी डिबेट हुई है उसके बाद मतभेदों के कम होने का सिलसिला बढ़ा है?
देखिए, एक इसको चार लेवल के ऊपर देख लेते हैं। हम्म। सबसे पहले सेंस ऑफ द हाउस ने जो भी जो पॉइंट्स रखे थे अन्ना जी ने, उसके साथ ऑलमोस्ट टोटली समर्थन कर दिया था। उसके बाद प्रधानमंत्री ने चिट्ठी लिख के टोटली समर्थन किया था। उसके बाद ऑपोजिशन party के लोगों ने ऑलमोस्ट सारे पॉइंट्स के ऊपर अन्ना जी की चीज के ऊपर समर्थन किया है। अब हम होप करते हैं कि रूलिंग party ने जो स्टैंडिंग कमेटी रिपोर्ट एक सेटबैक था डेफिनेटली जिस प्रकार की उन्होंने कही थी, लेकिन हमें लगता है कि बेटर सेंस विल प्रिवेल, क्योंकि कांग्रेस और यूपी आइसोलेट हो गई है, पूरा देश एक तरफ है, सारे ऑपोजिशन एक तरफ हो गए और कांग्रेस और यूपीए टोटली आइसोलेट हो गई है। और उन्होंने जो कमिटमेंट प्रधानमंत्री ने दिया था, और ये बहुत अचंभे की बात है कि जो पार्लियामेंट ने कमिटमेंट दिया था, जो प्राइम मिनिस्टर ने कमिटमेंट दिया था, उसके अगेंस्ट उसी की स्टैंडिंग कमेटी जा रही है। It is a very strange phenomena कि स्टैंडिंग कमेटी में इतना बड़ा,
लेकिन वो स्टैंडिंग कमेटी में देश के अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज का रिप्रेजेंटेशन है।
हाँ, तो उनका जो अभिषेक सिंघवी, मनु सिंघवी जी ने जो रिपोर्ट दिया था, वो रिपोर्ट में डिसेंट जरूर था और डिसेंट बहुत हाई लेवल का था, लेकिन उन्होंने जो रिपोर्ट दिया था बहुत बड़ा, मुझे लग रहा है प्रधानमंत्री और पार्लियामेंट का एक तरीके से डिसऑनर किया था उन्होंने।
ठीक है वेंकटेश साहब, एनसीपीआरआई का स्टैंड मैं ट्रेडिशनली जानता हूं, पहले दिन से क्या रहा है। एनसीपीआरआई के सीरियस डिफरेंसेस रहे हैं टीम अन्ना के साथ कई सारे मसलों पर लेकर, खासतौर पर स्ट्रक्चरिंग को लेकर अलग अलग लेयर्स पे। आपको लगता है, आप लोगों ने भी अपनी बात रखी स्टैंडिंग कमेटी में, अब वो मतभेदों का सिलसिला कम हुआ है, आपको लगता है?
देखिए, सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि हमारा मतभेद सरकार के बिल से भी था, उसमें भी कई सारे बातें हैं जो हम, बिल्कुल बिल्कुल, तो ये कह देना कि केवल इनके साथ मतभेद था, ये आ, सच नहीं होगा।
हाँ, बिल्कुल सही बात है, आपका मतभेद सरकार के बिल से भी था। हाँ, लेकिन आपका फंडामेंटल पॉइंट शुरुआत से बहुत क्लियर था। आप लोग ये मानते थे कि एक इतने बड़े स्ट्रक्चर को अगर एक ही सिस्टम से गवर्न करने की कोशिश की जाएगी तो उसमें दिक्कत आएगी।
बिल्कुल बिल्कुल, तो हमारी हमारी पूरी जो फिलॉसफी है वो एक शब्द पे टिका हुआ है, विकेंद्रीकरण, सत्ता का, शक्ति का, ताकत का विकेंद्रीकरण, क्योंकि इस देश में सारे समस्याओं का जो जड़ है वो केंद्रीकरण है।
आपका फंडामेंटल पॉइंट था। हाँ, हम्म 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 हम्म
तो जगह अगर लोक लोकतांत्रिक तरीके से अगर किसी भी ढांचे को बनाना है, कोई भी व्यवस्था को तैयार करना है, तो उसमें विकेंद्रीकरण का होना जरूरी है। और हमारा चाहे लोकपाल पे आप देखें आइडियाज, विजिलेंस कमीशन के संबंध में देखें, लोकायुक्त के संबंध में देखें, या फिर ग्रीवांसेस के संबंध में देखें, हर प्रपोजल में विकेंद्रीकरण, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे फैसिलिटेशन हो, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सुनवाई हो, स्टेट लेवल पे सुनवाई हो, फिर अगर कहीं पे भी अगर संतुष्ट ना हो नागरिक तो फिर राष्ट्रीय स्तर पर सुनवाई हो। So this has been our basic you know basic demand. लेकिन जो स्टैंडिंग कमेटी की जगह अगर हम रिपोर्ट देखते हैं और जो बात बतलाई गई जा रही है ग्रीवांसेस वाले बिल के संबंध में तो विकेंद्रीकरण की जो फिलॉसफी है वो ज़्यादा उसमें दिख नहीं रही है।
ठीक है।
तो इस वजह से हमें लगता है कि इस पर और बहस और डिस्कशन होना ज़रूरी है और इसको पुश ना किया जाए ज़बरदस्ती और एक तरह से थोप ना दिया जाए देश पर।
ठीक है।
और बहस की ज़रूरत है।
हाँ, मैं आप।
NDTV's cricket app, Android and iPhone. Fastest scorecard, special analysis, and much more. Download free. ndtv.com slash apps.